तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Mini Attempt e-Classes चैनल पर। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जो स्टूडेंट nursing की, NEET की और मेडिकल के डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या nursing का कोर्स कर रहे हैं, उन सभी बच्चों के लिए मैं डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, उनको बार-बार डिस्कस करता हूं। तो आज उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम Blood and its components नाम का चैप्टर क्लियर करने वाले हैं। उस टॉपिक को हम क्लियर करने वाले हैं। तो उस टॉपिक को पढ़ने से पहले आज हम एक पॉजिटिव थॉट के साथ में इस वीडियो को शुरुआत करेंगे। तो वो आपके सामने आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि बिना दूरी तय किए हुए, बिना दूरी तय किए हुए आप अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। मींस अगर आपको अपनी मंजिल तक पहुंचना है, अपना लक्ष्य प्राप्त करना है, तो आपको मेहनत भी उसी प्रकार की करनी पड़ेगी, उसी लेवल की करनी पड़ेगी। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम आज की क्लास। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Blood के बारे में। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Blood एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कई सारे एग्जाम्स में रेगुलरली पूछा गया है और सबसे ज्यादा ये पूछा जाता है। तो आज मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा Blood होता क्या है। Blood is a fluid connective tissue. Fluid connective tissue किन्हें कहते हैं? ऐसे फ्लूइड जो हमारी ऑल ओवर बॉडी को कनेक्ट करते हैं, ऑल ओवर बॉडी में कनेक्शन देते हैं, उसे हम कहते हैं फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। तो जैसा कि आप जानते हैं कि Blood एक कनेक्टिव टिश्यू है, all over body, all over body systems को, ऑर्गन्स को आपस में कनेक्ट करने का इसका वर्क है। क्योंकि Blood एक एसेंशियल प्रोडक्ट है जो बॉडी के अंदर जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट हैं, जितने भी एसेंशियल प्रोडक्ट हैं, न्यूट्रिशन है या रेस्पिरेटरी गैसेस, उन सभी रेस्पिरेटरी गैसेस को, न्यूट्रिशन को, सबको ट्रांसपोर्ट करने का काम ये Blood का होता है। इसीलिए इस Blood को fluid of life, fluid of growth and fluid of health कहते हैं। तो चलिए आगे हम पढ़ते हैं अब physical properties of blood. Blood की क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। तो प्रॉपर्टीज में सबसे पहले आता है इसका कलर। तो Blood का कलर, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, Blood का कलर होता है रेड। रेड क्यों होता है, इसके पीछे का एक कारण है। Blood के अंदर एक hemoglobin नाम की प्रोटीन पाई जाती है। एक आरबीसी के ऊपर सरफेस पर hemoglobin प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से Blood का कलर कैसा होता है, रेड होता है। तो आप भूलिएगा नहीं, एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि colour of blood is defined by, तो ये इसका आंसर होगा hemoglobin. Hemoglobin Blood के कलर को डिफाइन करता है। ठीक है, उसके बाद में बात आती है पीएच की। तो इसका जो पीएच है वो होता है लगभग 7.4। कितना होता है? 7.4। अगर आपको एग्जाम में 7.4 न मिले तो उसकी जगह आपको क्या टिक करना है फिर 7.35 से 7.45। मींस लगभग ये एल्कलाइन होता है, स्लाइटली एल्कलाइन या हल्का एल्कलाइन होता है, ठीक है। उसके बाद में बात आती है वॉल्यूम की, यानी हमारे ऑल ओवर बॉडी के अंदर कितना Blood पाया जाता है। तो 5 से 6 लीटर Blood लगभग हमारे शरीर में ये प्रेजेंट होता है और ये हमारी बॉडी का लगभग seven to eight percent body weight होता है, ठीक है। अगर हम किसी एक एडल्ट की बात करें तो एडल्ट के अंदर हम लगभग 70 से 80 किलो वजन मानते हैं नॉर्मली, तो उस व्यक्ति के अंदर लगभग 5 से 6 लीटर Blood होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में बात आती है टेम्परेचर। तो Blood का टेम्परेचर जो होता है वो लगभग 38 डिग्री सेल्सियस होता है और फ़ारेनहाइट में अगर पूछा जाए तो 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट, क्लियर। उसके बाद में स्पेसिफिक ग्रेविटी, तो इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.052 से लेकर के 1.062 तक होती है, ठीक है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज हैं जो आपको हमेशा याद रखनी है Blood के बारे में। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट कंपोजिशन ऑफ Blood. हमने पढ़ लिया Blood की डेफिनेशन के बारे में, हमने पढ़ लिया प्रॉपर्टीज के बारे में। अब हम धीरे-धीरे करके इसकी अदर प्रॉपर्टीज के बारे में, कंपोजिशन के बारे में, सेल्स के बारे में, plasma के बारे में पढ़ेंगे। तो इसलिए वीडियो को पूरे एंड तक देखें, कंटिन्यूअस देखें, ठीक है। तो अब बात करेंगे हम कंपोजिशन ऑफ Blood की। तो Blood दो चीजों से मिलकर के बना हुआ है। इसके कंपोजिशन में दो चीजें आती हैं, एक आता है blood plasma और एक आती है blood cells. तो blood plasma जो होता है वो 55% प्रेजेंट होता है, blood cells की मात्रा 45% होती है। याद रखिएगा, blood plasma 55% होता है, blood cells 45% होती है। उसके बाद में अब एक एक करके हम डिफाइन करेंगे कि blood plasma क्या है, blood cells क्या है। तो blood plasma क्या है? The blood plasma is a consist of 91 to 92% of water and eight percent, uh, and 8 to 9% of solid. जो blood plasma है वो एक लिक्विड पोर्शन है Blood का, जो कि कलरलेस होता है या हम कह सकते हैं पेल येलो होता है, हल्का पीला होता है। और ये इसका लेवल लगभग इसके अंदर 91 से 92% वाटर होता है और eight percent, eight to nine percent इसके अंदर सॉलिड्स की मात्रा होती है, ठीक है। तो अब इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। अब बात करेंगे हम इसमें कि Blood के अंदर जो सॉलिड सब्सटेंसेस, अभी मैंने आपको बताया था 91 से 92% वाटर होता है plasma के अंदर, लेकिन कुछ सॉलिड सब्सटेंस भी तो हैं। तो वो क्या हैं? वो होते हैं जैसे कार्बोहाइड्रेट हुआ, फैट हुआ, एंजाइम्स हुए, एंटीबॉडीज हुई, अमीनो एसिड्स हुए, रेस्पिरेटरी गैसेस हुए, plasma proteins हुए और कुछ ऐसे सब्सटेंस जो कि नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट भी हैं, वो सभी सब्सटेंस इस Blood के अंदर सॉलिड फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। और गैसेस में मैंने वही आपको बताया, यहाँ पे लिखा हुआ है गैसेस, लेकिन ये गैसेस एक अलग क्लासिफिकेशन है जिसमें oxygen, CO2, नाइट्रोजन वगैरह, ये लेकिन होते किसके अंदर है? plasma के अंदर है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे लिखा है, ठीक है। और वीडियो को साथ ही साथ शेयर जरूर करें, ऐसे लोग जो कि मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं या NEET की तैयारी कर रहे हैं उन बच्चों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे उनको बेनिफिट हो, पढ़ सकें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब बात करेंगे हम plasma के अंदर पाई जाने वाली plasma proteins. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि plasma जो बनता है उसके अंदर मेन कंपोजिशन में plasma proteins आती हैं। तो plasma proteins जो होती हैं उनको मेनली रेटिकुलो एंडोथेलियल सेल्स जो लिवर के अंदर पाई जाती हैं वो उसको सीक्रेट करती हैं, वो बनाती हैं। टोटल इसका लेवल अगर हम देखें तो लगभग 7.3 से लेकर के ये 6 टू 8 ग्राम परसेंट तक इसका लेवल होता है, ठीक है। उसके बाद में आते हैं इसके टाइप्स के बारे में। तो plasma प्रोटीन तीन तरह की होती हैं, थ्री टाइप्स की होती हैं, जिसमें सबसे पहली है Albumin, दूसरी है ग्लोबुलिन और तीसरी है फाइब्रिनोजिन। जिसमें से सबसे पहले हम बात करेंगे अब Albumin के बारे में, ठीक है। तो Albumin क्या है? Albumin एक plasma प्रोटीन है जो Blood के plasma में प्रेजेंट होती है और इसका मेन रोल होता है buffer action. Buffer action means pH को मेंटेन करने के लिए, Blood के पीएच को मेंटेन करने के लिए, और साथ में ऑस्मोटिक प्रेशर को ये मेंटेन करती है, ठीक है। आपको साथ में पॉइंट दिखाई दे ही रहे होंगे। उसके साथ में अगर इसकी कमी होती है, फिर बात आती है कि इसका मेन रोल है भाई ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करता है, लेकिन अगर इसकी डेफिशिएंसी होती है, कमी होती है, तो क्या होगा? अगर इसकी कमी होगी तो नेफ्रोटिक सिंड्रोम जैसी डिसीज पेशेंट में हमें देखने को मिलेगी। उसका नॉर्मल लेवल मैंने आपको बताया है 4.7 ग्राम परसेंट, ठीक है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट अगली प्रोटीन का, जिसका नाम है ग्लोबुलिन। ग्लोबुलिन क्या है? ग्लोबुलिन भी एक plasma प्रोटीन है जो डिफेंस मैकेनिज्म में हेल्प करती है। किसमें हेल्प करती है? डिफेंस मैकेनिज्म, या हम कह सकते हैं ये हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है। इम्यूनिटी मींस डिफेंस मैकेनिज्म या ऐसी मैकेनिज्म जिसके द्वारा हमारा शरीर किसी भी फॉरेन बॉडी के लिए, किसी भी फॉरेन पार्टिकल के लिए, किसी भी पैथोजन के लिए रेजिस्टेंस देता है, बचाव करता है। इसका नॉर्मल लेवल होता है 2.3 ग्राम परसेंट, ठीक है। अब बात आती है नेक्स्ट प्रोटीन जिसका नाम है फिब्रिनोजिन। फिब्रिनोजिन प्रोटीन ये एसेंशियल होती है कोगुलेशन के लिए, Blood का कोगुलेशन कराने के लिए, Blood का थक्का जमाने के लिए ये फिब्रिनोजिन नाम की प्रोटीन बहुत ही एसेंशियल है, जरूरी है। इसीलिए इसको हम क्या कह देते हैं, क्लॉटिंग प्रोटीन भी कह देते हैं, और ये फर्स्ट क्लॉटिंग फैक्टर के नाम से जानी जाती है। इसका नॉर्मल लेवल होता है 0.39 ग्राम परसेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब बात करेंगे हम plasma के बाद में blood cells के बारे में। तो blood cells जो होती हैं वो Blood के अंदर सॉलिड में आती हैं और तीन टाइप की होती हैं। पहली आरबीसी जिनको हम erythrocyte के नाम से जानते हैं, दूसरी होती है डब्ल्यूबीसी जिनको हम leukocyte के नाम से जानते हैं, तीसरी होती है platelets जिनको हम thrombocyte के नाम से जानते हैं। चलिए अब हम एक एक करके इनके बारे में बात करते हैं। आरबीसी, जो आरबीसी प्रो, Blood सेल है उसका कंप्लीट फुल फॉर्म होती है red blood cells, हिंदी में बोलते हैं श्वेत रक्त कणिकाएं, ठीक है। इनको हम erythrocyte के नाम से भी जानते हैं। और ये स्पेशल पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट लगा लेना है इस पॉइंट पे कि ये नॉन न्यूक्लिएटेड सेल होती हैं, इनके अंदर न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। पर एक बात याद रखने की ये भी है कि जो मैच्योर आरबीसी है उनके अंदर न्यूक्लियस नहीं होता, लेकिन जब ये प्रीमेच्योर होती हैं, मैच्योर स्टेज से पहले इनके अंदर होता है न्यूक्लियस, ठीक है, याद रखना होता है लेकिन मैच्योरिटी में नहीं होता, मैच्योरिटी स्टेज से पहले होता है। उसके बाद में इसका साइज की अगर हम बात करें तो इसका साइज होता है लगभग 7.2 माइक्रॉन्स। कितना साइज बताया गया है? 7.2 माइक्रॉन्स या म्यू मीटर आ सकता है, ठीक है। और अगर हम एवरेज देखें तो 6.9 से 7.4 ये वेरी करता है डिफरेंट डिफरेंट पर्सन्स में, डिफरेंट डिफरेंट बॉडी में, ठीक है। फिर आते हैं इसके कलर की, तो नॉर्मल कलर जो होता है आरबीसी का वो रेड होता है, क्योंकि इसकी सरफेस पर hemoglobin होता है। hemoglobin दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, एक हीम और ग्लोबिन, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है hemoglobin, क्योंकि hemoglobin की वजह से ही Blood का जो ट्रांसपोर्टरी फंक्शन है वो होता है। hemoglobin दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, एक हीम और एक ग्लोबिन। जो हीम होता है वो एक पिगमेंट है जिसकी वजह से रेड कलर आ रहा है। ग्लोबिन क्या है? एक प्रोटीन है, जो भी मैंने आपको बताई थी, ठीक है। उसके बाद में आते हैं कि नॉर्मल इसकी शेप कैसी होती है, तो इसकी नॉर्मल शेप होती है डिस्क लाइक बाई कॉन्केव। कैसी होती है? बाई कॉन्केव डिस्क लाइक इसकी शेप होती है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट अगली सेल की बात करेंगे। उससे पहले फंक्शन ऑफ आरबीसी को मैं आपको बताना चाहूंगा कि आरबीसी फंक्शन क्या-क्या होते हैं। तो आरबीसी का फंक्शन सबसे पहला जो मोस्ट इंपोर्टेंट फंक्शन है वो होता है Blood ग्रुप को डिटरमाइन करने के लिए। याद रखना, सबसे पहला जो मोस्ट इंपोर्टेंट फंक्शन है वो क्या है? To determine the blood group. Blood group को पता करने के लिए, डिटरमाइन करने के लिए हम आरबीसी का सहारा लेते हैं। और सेकेंडरी फंक्शन इसका होता है रेस्पिरेटरी गैसेस को ट्रांसमिट करना, बिकॉज इसके ऊपर hemoglobin होता है, ठीक है। और भी बहुत सारे फंक्शन जो Blood के अंदर हैं hemoglobin की वजह से हैं, वो सब इससे किए जाते हैं। अब नेक्स्ट बात करेंगे हम white blood cells की। White blood cells means WBC. WBC को हम leukocytes के नाम से भी जानते हैं और ये न्यूक्लिएटेड सेल होती हैं। आरबीसी और डब्ल्यूबीसी में क्या अंतर है? आरबीसी जो होती हैं वो नॉन न्यूक्लिएटेड होती हैं और ये डब्ल्यूबीसी न्यूक्लिएटेड होती है, तो एक अंतर ये हो गया। डब्ल्यूबीसी डिफेंस मैकेनिज्म में हेल्प करती है, इम्यूनिटी में हेल्प करती हैं, आरबीसी बफर एक्शन में, रेस्पिरेटरी गैसेस को ट्रांसपोर्टेशन में, उसमें हेल्प करती है। जो डब्ल्यूबीसी है उनका जो कलर है वो कलर नहीं होता, कलरलेस होती हैं। आरबीसी रेड कलर की होती है, ये कलरलेस होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी की। जो डब्ल्यूबीसी है, आरबीसी का कोई टाइप नहीं था, लेकिन डब्ल्यूबीसी लेकिन दो प्रकार की होती हैं, एक होती है ग्रेनुलोसाइट और एक होती है ए ग्रेनुलोसाइट। समझने की बात यहां पर है, इंपॉर्टेंट है कि ग्रेनुलोसाइट को हम ग्रेनुलोसाइट क्यों बोल रहे हैं, ए ग्रेनुलोसाइट को ए ग्रेनुलोसाइट क्यों बोल रहे हैं। ग्रेनुलोसाइट को इसलिए ग्रेनुलोसाइट बोला जाता है क्योंकि ये ग्रेन्यूल्स लाइक स्ट्रक्चर्स या ग्रेन्यूल्स लाइक सेल्स सीक्रेट करती हैं। ए ग्रेनुलोसाइट कोई भी ग्रेन्यूल्स सीक्रेट नहीं करती। जो ग्रेनुलोसाइट हैं उनका अगर डिवीजन देखें तो उनको तीन पार्ट में क्लासीफाई किया गया है, डिवाइड किया गया है। नंबर वन है न्यूट्रोफिल, दूसरा है ईस्नोफिल और तीसरा है बेसोफिल। ये तीनों ही डब्ल्यूबीसी, ईस्नोफिल, बेसोफिल, न्यूट्रोफिल, ये ग्रेनुलोसाइट के टाइप में आती हैं। उसके बाद में आता है ए ग्रेनुलोसाइट, दूसरा डिवीजन। ए ग्रेनुलोसाइट क्या होता है? ये मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, कौन कौन सी? मोनोसाइट और लिम्फोसाइट इसके अंदर आती है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट, अब एक एक करके थोड़ा थोड़ा इनके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। ये इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसको स्किप नहीं करें, लगातार एंड तक देखें। एंड में आपको मैं आपको फंक्शंस भी बताऊंगा Blood के, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे एंड में डिस्कस करनी है, तो साथ में शेयर भी करते रहें। तो ईस्नोफिल्स क्या हैं? ईस्नोफिल्स स्पेशलाइज्ड डब्ल्यूबीसी हैं जो ग्रेनुलोसाइट में आती हैं। इनका डायमीटर जो होता है वो लगभग 10 से 14 म्यूमीटर, 10 टू 14 म्यूमीटर होता है। उसका मेन जो इंपॉर्टेंट रोल है इसका होता है पैरासाइटिक इन्फेक्शन और एलर्जिक रिएक्शंस में, ठीक है। उसके बाद में बेसोफिल्स आती हैं। बेसोफिल्स जो होती हैं इनका डायमीटर लगभग 8 से 10 म्यूमीटर का होता है और ये मेन किसमें हेल्प करती है? हीलिंग प्रोसेस में। किसमें? हीलिंग प्रोसेस में। नेक्स्ट न्यू अगली आती हैं न्यूट्रोफिल। जो न्यूट्रोफिल्स हैं उनका वर्क क्या है? जो न्यूट्रोफिल्स हैं वो फर्स्ट लाइन डिफेंस देती हैं। बॉडी के अंदर क्या देती हैं? फर्स्ट लाइन डिफेंस। मतलब कुल मिला के तीनों ही सेल क्या कर रही हैं? डिफेंस प्रोवाइड कर रही हैं। वैसे ऑल जो डब्ल्यूबीसी है वो डिफेंस में ही रोल करती हैं। नेक्स्ट, उसके बाद में अब हम बात करेंगे ए ग्रेनुलोसाइट की। जो ए ग्रेनुलोसाइट है वो दो तरह की होती हैं, एक मोनोसाइट और एक लिम्फोसाइट, ठीक है। मोनोसाइट क्या होते हैं? मोनोसाइट को हम लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी किसे कहते हैं, आंसर होगा मोनोसाइट। तो मोनोसाइट का जो डायमीटर है वो होता है 14 से 18 म्यूमीटर या 14 टू 18 म्यूमीटर, और ये लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी होती है। और इनका जो न्यूक्लियस होता है वो किडनी शेप, हॉर्सशू शेप होता है, ठीक है। और मेन इसका रोल है फेगोसाइटोसिस में, यानी blood cells जो कि एबनॉर्मल blood सेल हैं या एबनॉर्मल कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनको किल करना। नेक्स्ट लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट दो तरह की होती हैं, एक होती है टी लिम्फोसाइट और एक होती है बी लिम्फोसाइट। अब एक एक करके हम बात करेंगे। सबसे पहले टी लिम्फोसाइट पर। टी लिम्फोसाइट क्या है? ये टोटल डब्ल्यूबीसी की अगर हम देखें ग्रेनुलो ए ग्रेनुलोसाइट की तो 75% होती है। फाइनल इनका जो मैचुरेशन है वो टी लिम्फोसाइट्स का कहाँ जाकर के होता है? थाइमस ग्लैंड में। कहाँ होता है? थाइमस में इनका मैचुरेशन होता है, ये वहीं बड़ी होती है, वहीं बनती हैं, ठीक है। उसके बाद में इनका रोल क्या है? ये मेनली वायरसेस पे अटैक करती हैं। किस पे अटैक करती हैं? वायरसेस पे अटैक करती हैं और ट्रांसप्लांट ऑर्गन्स में, जो ऑर्गन्स ट्रांसप्लांट किए जाते हैं, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में दिए जाते हैं, उन पर ये अटैक करती है। ठीक है, next, T lymphocyte are responsible for our body cellular immunity. हमारे शरीर में सेलुलर इम्यूनिटी के लिए जरूरी होती हैं, रेस्पॉन्सिबल होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट, अब बात आते हैं बी लिम्फोसाइट पर। ये बी लिम्फोसाइट क्या होती है? ये फाइनल प्रोसेस ऑफ मैचुरेशन, जो मैचुरेशन का फाइनल प्रोसेस जब होता है तो ये लिवर में और बोन मैरो में होता है। इनका मैचुरेशन जो होता है, ये जो बड़ी होती हैं, कहाँ होती हैं? लिवर में और बोन मैरो में। ठीक है, ये क्या करती हैं? ये हमें ह्यूमरल इम्यूनिटी प्रोवाइड करती हैं, बिकॉज क्योंकि इनके अंदर एक कैपेसिटी होती है एंटीबॉडीज को बनाने की, सीक्रेट करने की। ठीक है, एंटीबॉडीज कौन-कौन सी होती हैं? पांच होती हैं, I G G, I G M, I G A, I G E and I G D. Clear? चलिए उसके बाद में अब बात आती है तीसरे प्रकार की ब्लड सेल जिनका नाम है platelets. ठीक है, platelets क्या होती हैं? Platelets और थ्रोम्बोसाइट, platelets और thrombocytes ये कलरलेस सेल होती हैं, नॉन न्यूक्लिएटेड होती हैं, ये भी नॉन न्यूक्लिएटेड होती हैं आरबीसी की तरह। इनका जो नॉर्मल लेवल है, नॉर्मल वैल्यू है, वो लगभग दो लाख से या डेढ़ लाख से चार लाख तक पर एम एम क्यूब ब्लड में ये प्रेजेंट होती है। ठीक है, डायमीटर होता है इनका दो से तीन, टू टू थ्री म्यूमीटर, इसलिए इनको स्मॉलेस्ट सेल ऑफ ब्लड भी कह सकते हैं। लाइफ स्पेन क्या होता है इसका? लाइफ स्पेन होता है एट टू इलेवन डेज। और ये मेनली क्या करती हैं? ये मेनली क्लॉटिंग में हेल्प करती हैं। किसमें हेल्प करती हैं? क्लॉटिंग में हेल्प करती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, उसके बाद में अब बात आती है फंक्शन ऑफ platelets की, यानी platelets का फंक्शन क्या है, रोल क्या है, कार्य क्या है। Platelets का जो मेन रोल है वो होता है हीमोपोइसिस में, सॉरी हेमेट, हीमोस्टेसिस में। इसमें रोल होता है हीमोस्टेसिस में रोल होता है, मींस ब्लड लॉस को रोकना, ब्लड को क्लॉट करना, ये इसका मेन फंक्शन है। ठीक है, तो ये हमने सारा डिस्कस किया आपको ब्लड के बारे में, ब्लड की सेल्स के बारे में। अब हम बात करेंगे ब्लड के फंक्शंस के बारे में। ठीक है, तो ब्लड के फंक्शंस क्या-क्या हो सकते हैं? सबसे पहला फंक्शन आपके सामने दिखाई दे रहा होगा, it help in the transportation of respiratory gases, nutrient and waste product. मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि आरबीसी की सरफेस पर hemoglobin होता है, जिसके कारण ब्लड ट्रांसपोर्टरी फंक्शन करता है, जिसमें respiratory गैसेस, न्यूट्रिशन और वेस्ट प्रोडक्ट वो सभी ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं। ठीक है, उसके बाद में अगला सेकंड फंक्शन क्या है? It maintain haemostasis in all fluid. सभी फ्लूइड्स के अंदर ऑस्मोटिक प्रेशर को बैलेंस करना, मेंटेन करना, ये भी इसका फंक्शन है। बिकॉज ऑफ, क्यों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि Albumin नाम की प्रोटीन प्रेजेंट होती है। अगला, blood Produce, uh, protect us from excessive haemorrhage by the clotting after injury. Injury के बाद में जो Blood लॉस होता है उस Blood लॉस को रोकने के लिए नेचुरली Blood के अंदर फिब्रिनोजन और अदर क्लॉटिंग फैक्टर प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से क्लॉटिंग मैकेनिज्म होती है और Blood हमारा लॉस होने से बच जाता है। Next, it also protect from infection, because infection इसलिए नहीं होगा क्योंकि डब्ल्यूबीसी प्रेजेंट होती है और डब्ल्यूबीसी क्या करती हैं, किल कर देती हैं उस इन्फेक्शन को, ठीक है। Next, it help in maintain the body temperature, और बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए, शरीर के तापमान को बनाए रखने के लिए Blood रेस्पॉन्सिबल होता है। क्लियर हो गया? This is all about blood and its component. अगर आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई हों, अच्छे से आपने एंजॉय किया हो क्लास को, अच्छे से पढ़ा हो, तो Mini Attempt e-Classes चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने साथियों के साथ में शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भेजें जिससे उनका भी बेनिफिट हो। थैंक यू, मिलते हैं अगली क्लास में।